इसमिल्लाहराह्मानुरहीम असलामुलीकुम दोस्तों वाइसेवन प्राइम 2018 का फर्पी वाइपास करेंगे हम इसमें तो लाइक शेर अड़ सब्राइब टू माइचेनल अभी स्टार्ट करते हैं इसको हम यह वाइसेवन प्राइम हवावे का मॉडल है इसका हम फर्पी गणिक्टर हा और टू फिंगर के दरीए आपने स्क्रीन को प्रेस करने है तो यह वाईसओवर ओन हो जाएगा इसका है मैं इसको एल शेफ में हम फिंगर को करेंगे स्क्रीन के ऊपर रुटाइफ रेक सेटिंग ओपन करेंगे अभी टाप वैग को वाईसओवर को ओफ करन तो यह देखें यह ओफ हो गया है यह शॉर्टकट कीज होती है अभी हम help and feedback पर क्लिक करेंगे इदर अभी पहले हम करते थे get started with wise तो अभी यह उन्होंने ब्लाक कर दिया इदर से youtube अपन नहीं होता अभी about switch access for android पर क्लिक किया तो youtube की video वाली option आगी है उसको क्लिक किया हमने अभी switch access के उपर क्लिक करेंगे तो यह video वाला page ओपन हो गया हमारा youtube के link ओपन हो गया इदर हम अभी इसको drag करके नीचे कर देंगे और इसकी setting ओपन करेंगे option में जाएंगे इदर हम terms and privacy policy पर क्लिक करेंगे तो यह इदर open नहीं कर रहा है यह नहीं करेंगा तो अभी हम video प्ले करेंगे जो थी इदर हम share पर क्लिक करेंगे और gmail के icon को press करेंगे और यह new page open हो गया भी हम three dots के ओपर क्लिक करेंगे इसकी setting में जाएंगे फिर three dots के ओपर क्लिक करेंगे और manage account पर क्लिक करेंगे तो अभी just once के ओपर क्लिक कर देंगे इदर यह देखें यह इसकी setting open होगी है तो इदर हम system में जाएंगे यह last में है system अभी हम इसको reset करेंगे reset all setting reset all setting के उपर क्लिक किया और reset all setting कर देंगे इसको यह देखें यह resetting हो रही है resetting के बाद हम इसको restart करेंगे फोन को तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे subscribe नहीं किया तो subscribe का red button प्रेस करें और उसके साथ जो बैल लाइकान है उसको दुरूर प्रेस करें ताकर आने वाली updates मिलती रहें आपको यह देखें यह reset complete हो चुका है तो अभी हम इस phone को restart करेंगे यह देखें यह phone restart हो गया हमारा तो अभी यह restart होगा तो हमारा phone menu में चला जाएगा तो उदर से हम इसका developer mood on करके इसको reset करेंगे फिर developer mood on करने के बाद उसमें OEM की setting होती है उसको on करने के बाद हम इस phone को reset कर देंगे और फिर reset होने के बाद FRP खतम हो चुका होगा इसका यह देखें यह मारा phone menu में आ चुका है तो अभी हम इदर file manager open की है तो री setting में जाएंगे इसकी file manager में नहीं इसको system में जाके इदर about में जाएंगे about phone फोन पर क्लिक किया भी बिल्ड नंबर पर seven time क्लिक करना है आपने तो फिर वैक कर देना इसको developer option on हो चुकी है इसकी यह देखें इसमें होई अमंग वाकिंग की option है इसको on किया इनेबल अभी बैक करेंगे और इसको reset कर देंगे phone को फेक्टरी डेटर रिसेट करना है अभी आपने पहले हमने reset all setting किया था अभी आपक्री डेटर रिसेट करना है रिसेट phone रिसेट होने के बाद हमारा phone जब start होगा तो Gmail account बाई-पास हो चुका होगा इसका यह बहुत easy method है new method है इसके जरीए आप और model भी कर सकते हैं वावी के यह देखे रिसेट हो रहा है phone रिसेट होने के बाद चार-पांच मिनट लेता है यह ओनोने में तो अधर आपको wait करना पड़ेगा थोड़ा चार-पांच मिनट तकरीबन ओनोने में यह ले लेता है रिसेटिंग के बाद अभी तो यह रिसेट हो रहा है रिसेट होने के बाद यह चार-पांच मिनट कम अधकम ले लेगा वीडियो में मैंने वो skip कर दिया है वो इसलिए आपको वीडियो में थोड़ा साइसा नजर आएगा उसका के वावी लोगो पे यह रुका रहता है थोड़ी दिर वो complete करता है सेटिंग तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि अधर यह चार से पांच मिनट लोगो पे रुका रहेगा उसके बाद यह फून आपका मेन्यू में चला जाएगा यहीं सेटिंग के बाद जब स्टार्ट होगा वावी लोगो देगा यह देखें यह इदर और यह हमारा फून एक् स्किप स्किप करते जाना है अग्री लेटर अग्री टू आल स्किप कर देंगे इदर से more more पे क्लिक किया accept किया इसको set up as new phone यह हमारा फून रेड़ी है अभी ओके अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें और शेयर करें और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्क्राइब नहीं किया तो सब्क्राइब कर लें और उसके साथ जो बेल आइक अना उसको जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली निवा अपडेट्स आपको मिलती नहीं रहें यह देखें यह 850 वर्जिन है थैक्स और वाचिंग अल्लाहफेज